Hi guys and welcome back to my channel. तो अब हम कंटिन्यू करेंगे with the central problems of an economy कि किसी भी देश की क्या क्या मेन प्रॉब्लम्स होती हैं, किसी भी इकोनॉमी की मेन प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, फिर चाहे वो इकोनॉमी कोई भी हो, चाहे इंडिया हो, यूएस हो, ठीक है। तो हमने जो है central problem of what to produce हमने कर लिया है और अब हम बात करेंगे how to produce. तो ये जो प्रॉब्लम है how to produce, ये जो प्रॉब्लम है central problem how to produce, अगर आप खुद समझने की प्रोड्यूस समझने की कोशिश करो how to produce, how मतलब कैसे मैन्युफैक्चरिंग कैसे करें, Production कैसे करें, तो ये जो प्रॉब्लम है ये एक्चुअली में this is a problem of choice of technology कि टेक्नोलॉजी हमने क्या इस्तेमाल करनी है, ठीक है। हमने what to produce में डिसाइड कर लिया, सपोज करो कि हमने जो है कॉटन उगानी है। अब कॉटन जो है हमने बहुत ज़्यादा ह्यूमन लेबर की, इंसानों की मदद से उगानी है या बहुत सारी मशीनों की मदद से उगानी है, ड्रोन्स की मदद से उगानी है, इलेक्ट्रिसिटी है, हमने जो है वो इलेक्ट्रिसिटी अगर हमने बनानी है तो हमने हाइड्रो पावर बनानी है या टाइडल पावर बनानी है या सोलर पावर बनानी है, क्या टेक्नोलॉजी हमने यूज़ करनी है। तो ये वो समस्या है कि एक बार हमारे को ये समझ में आ जाए क्या बनाना है, तो अब हमारे को ये देखना है how to produce कि क्या टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, ठीक है। तो क्योंकि ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अगेन ये इसलिए इंपॉर्टेंट, जैसे कि रिसोर्सेज था, रिसोर्सेज में हमारे को चॉइस क्यों करनी पड़ती है क्योंकि हर रिसोर्स जो है अलग अलग किस्म के तरह से यूज़ हो सकता है, अलग अलग चीज़ों में इस्तेमाल हो सकता है। तो अब हमारे को ये देखना है कि हमारे को यहाँ पे इस्तेमाल करना है या वहाँ पे इस्तेमाल करना है। सेम वे हर सामान मल्टीपल तरीके से बन सकता है, बिल्कुल labour intensive, labour intensive, look at the term labour intensive, ठीक है। लेबर इंटेंसिव का मतलब है कि बहुत ज़्यादा लेबर, लेबर से भरा हुआ, ठीक है, और मशीनें बहुत कम, बहुत कम मशीनें, ठीक है। लेबर इंटेंसिव तरीके से भी बन सकता है वही चीज़, और कैपिटल इंटेंसिव तरीके से भी बन सकता है। लेबर लगाओ मत, मशीनें ही मशीनें लगा लो। जैसे कि आजकल का कॉन्सेप्ट है, हर जगह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ हो रही है, हर जगह जो है रोबोट्स यूज़ हो रहे हैं, इतना ज़्यादा रोबोट आ रहा है, रोज़ नया आता रहता है कि ये रोबोट कर दिया, वो रोबोट कर दिया, तो वो सारी मशीनें, तो आप लेबर तो एम्प्लॉय कर ही नहीं रहे हो, जिसकी वजह से रोज़ आ रहा है कि ले ऑफ्स पे ले ऑफ्स होते जा रहे हैं, लोगों को, लेबरर्स को निकालते जा रहे हैं। तो हम लोग धीरे धीरे जो है कहाँ पे मूव कर रहे हैं, we are moving towards more capital intensive methods of production, ठीक है। तो हम जो है कहाँ मूव कर रहे हैं, हम लोग कैपिटल इंटेंसिव। तो जैसे जैसे जितना हम एआई का इस्तेमाल कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ कर रहे हैं, हम लोग वही कमोडिटी को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ कर रहे हैं, वही कमोडिटी को प्रोड्यूस करने के लिए मोर कैपिटल इंटेंसिव, हम लेबर को छोड़ते जा रहे हैं, लेबर को निकालते जा रहे हैं, ठीक है। और यही ये प्रॉब्लम है how to produce कि किसी भी देश में सामान को मैन्युफैक्चर करना आखिर कैसे है, हमारे को लेबर को एम्प्लॉयमेंट देना ज़्यादा ज़रूरी है या आगे जो है और टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दोनों के ही अपने कुछ फ़ायदे हैं और अपने कुछ नुकसान हैं।
अगर हम लेबर इंटेंसिव मेथड्स को देखें तो लेबर इंटेंसिव मेथड्स का ये बेनिफिट आता है कि इससे जो है ऑब्वियसली एम्प्लॉयमेंट बहुत हाई हो जाती है। बट इससे जो है ये प्रूव करा है कि जिससे कि ना ग्रोथ आज तो एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो जाएगी, पर over over a period of time पाँच साल में अगर आप देखो या दस साल में देखो तो ग्रोथ जो है वो बहुत स्लो डाउन हो जाती है, तो देश जो है बहुत स्पीड से तरक्की नहीं कर पाता। उसके दूसरे hand, on the other hand अगर हम देखें तो कैपिटल इंटेंसिव मेथड से एम्प्लॉयमेंट तो आपकी जनरेट होएगी ही नहीं ना, क्योंकि आप हर जगह मशीनों को ही लगाए जा रहे हो। जैसे कि अभी हमने केस स्टडी करा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का केस स्टडी हम लोग कर रहे हैं, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर आप लगाते जाओगे, ये रोबोट्स लगाते जाओगे हर जगह, तो उससे क्या होगा कि एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट ही नहीं होगी, हर जगह आपने इंसानों को हटा दिया तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं होगी, लोग जो है वो परेशान हो जाएंगे, उनको खाने को भी नहीं मिलेगा, भूखमरी मिलेगी, क्योंकि जो है उनकी इनकम्स ही बंद हो गई है, उनका रोजी रोटी का साधन ही बंद हो गया है, तो वो गलत एक्टिविटीज़ में पड़ सकते हैं, मतलब टेररिज्म में, वो रॉबरी में, क्राइम में, तो इतना सारा साइबर क्राइम भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। बट इससे हमने देखा है कि टेक्नोलॉजी की फास्ट ग्रोथ बहुत होती है, देश की बहुत ज़्यादा आगे जाके ओवर टाइम जो है इससे फास्ट ग्रोथ बहुत होती है। तो यही वजह है कि हमारे को जो है बहुत ध्यान से सोचना पड़ता है कि हमारे को क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर वही हम लोग दोबारा से अगर हम लोग इंडिया का केस स्टडी देखें तो जो हमारे को पता है कि हमने हमने what to produce में हमने देख लिया कि हमने क्या प्रोड्यूस करना है, तो अब हमने देखना है कि अगेन हमने लेबर इंटेंसिव मेथड्स लगाए जिससे कि जो आज की जो जो उस टाइम पे जो लोग थे उनको एम्प्लॉयमेंट मिले, जो लोग गरीब थे रह गए थे, बहुत ज़्यादा नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन जो थी पुअर थी, उनको एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, या कैपिटल इंटेंसिव मेथड्स यूज़ करने हमने जिससे कि हम लोग फास्ट ग्रो कर सकें और जो दुनिया से हम लोग पिछड़ चुके हैं दो सौ साल के लिए जो हम लोग दुनिया से पिछड़ गए हैं, हम उस दो सौ साल को फटाफट पूरा जूप जूप करके एकदम उनके साथ पे आ जाए, उनके लेवल पे आ जाए, तो उसके लिए हमारे को कैपिटल इंटेंसिव यूज़ करना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि हमारे लिए क्या चीज़ इस वक्त ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो अब आप इसको पढ़ो, how are these goods produce, ये गुड्स बनेंगे कैसे। Every society has to decide, her society को ये डिसाइड करना पड़ता है how much of which resource to use, जो भी रिसोर्सेज हैं उनमें से कौन सा इस्तेमाल करना है for each of the different goods, whether to use more of labour, तो क्योंकि लेबर भी रिसोर्स है और मशीन भी रिसोर्स है, तो दोनों में से कौन सा रिसोर्स यूज करना है, ठीक है। Whether to use more labour और to use more machines, which of the available technologies, जो भी टेक्नोलॉजी इस वक्त अवेलेबल है, ठीक है, उसको अडॉप्ट करना, उसको अपनाना है, ठीक है, in the production of each of the goods, जो भी हम Production कर रहे हैं उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी को हमने अपनाना है, ठीक है। तो this was the concept of the central problem of how to produce, और अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे the problem of for whom to produce. चलिए, बाय एंड टेक केयर।